नमस्कार दोस्तों, jobalert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो कृपया करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अगर हमारे चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर करिए, क्योंकि आपके एक शेयर से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन मिल जाए। अब आपके लिए लेके आए हैं जो कि आप देख सकते हो ऑफिशियली वेबसाइट है जी, department of economic and statistical analysis की तरफ से, जो कि वैकेंसीज निकली हुई हैं। करीबन करीबन चालीस हज़ार सैलरी स्टार्टअप पर है। कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, क्या क्राइटेरिया है, क्या एलिजिबिलिटी है, कौन कहाँ पर आप अप्लाई करोगे, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इसमें जी चालीस हज़ार सैलरी रहने वाली है। ये देख सकते हो हरियाणा की रिक्रूटमेंट निकली हुई है, ठीक है, ई एस ए की तरफ से। ई एस ए यानी कि इकोनॉमिक स्टैटिकल एनालिसिस, ठीक है जी, E S A short form. और 26 जनवरी यानी कि कल से अप्लाई होने शुरू हो चुके हैं और 15 फरवरी, 15 फरवरी इसकी लास्ट डेट है, क्योंकि स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट जरूर ध्यान दीजिए, दिया कीजिएगा, ठीक है जी। 15 फरवरी इसकी लास्ट डेट है। अप्लाई ऑनलाइन होने शुरू हो चुके हैं, कोई भी ऑफलाइन मैटर नहीं है, ऑनलाइन ही अप्लाई होंगे। और सबसे बड़ी बात, आपकी एज 40 साल से कम होनी चाहिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो। अगर 40 से ज़्यादा है तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। क्या कुछ क्वालिफिकेशन चाहिए? यंग प्रोफेशनल्स के नाम पर ये पोस्ट खुली है जी। वैकेंसी का नेम है यंग प्रोफेशनल, नई पोस्ट है जी, यंग प्रोफेशनल के नाम पर खुली। पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए किसमें? इन, इंडियन नेशनल में, ठीक है। Post graduation Indian national from recognised state और सेंट्रल यूनिवर्सिटी, किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से या किसी से स्टेट यूनिवर्सिटी से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की हो, किसमें की है वो आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन में हम दिखा देंगे। टोटल में पोस्टें हैं जी 20 पोस्टें हैं, ये जरूर ध्यान दीजिए। और चालीस हज़ार रुपये सैलरी स्टार्टअप है। सारे का सारा ऑनलाइन फीस है, ऑनलाइन पेमेंट है, सब कुछ आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ये ऑफिशियली वेबसाइट है, आपको पहले दिखा दी है। ये ऑफिशियली क्या कुछ एलिजिबिलिटी मांगी हुई है ये देख सकते हो, आपको पूरी डिटेल दिखाएंगे। ये देख सकते हो, engagement of young professionals in finance and planning department. Finance और प्लानिंग डिपार्टमेंट में यंग प्रोफेशनल्स मांगे हुए हैं, ठीक है जी। यहाँ पर आपको ऑफिशियली वेबसाइट पर पूरी इंफॉर्मेशन नहीं मिली, पर ऑफिशियली नोटिफिकेशन में पूरी इंफॉर्मेशन दिखा रहे हैं। फाइनेंस और प्लानिंग डिपार्टमेंट में हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से, प्राइवेट नहीं है, हरियाणा गवर्नमेंट है जी, परमानेंटली है ये। यंग प्रोफेशनल्स के नाम पर पोस्ट खुली हुई है, क्योंकि मैं तो रिपीट बार बार कर रहा हूँ क्योंकि कैंडिडेट कई बार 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 पूछते होते हैं, ठीक है। जॉब किस किस में, रिस्पॉन्सिबिलिटी किस किस में, हाई क्वालिटी इम्पैक्ट रहने वाला है आपका, like as economics, finance, health, agriculture, engineering, urban development areas में, ठीक है जी। और एलिजिबिलिटी के लिए मेन बात आती है एलिजिबिलिटी भी अप्लाई कौन कर सकता है, सभी का यही होता है, क्योंकि इन्होंने बाहर लिखा है post graduation recognise university state या सेंट्रल यूनिवर्सिटी से किया हुआ हो, और कौन सी मास्टर डिग्री हो कोई भी और मास्टर डिग्री आपकी 60% से पूरी हुई होनी चाहिए, यानी कि मास्टर डिग्री में आपके 60% नंबर होने चाहिए। अगर 60% से कम है तो आप एलिजिबल नहीं हो। और मास्टर डिग्री किसमें होनी चाहिए? इकोनॉमिक्स में, बिजनेस इकोनॉमिक्स में, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स में, पब्लिक एड में, यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में और मैनेजमेंट में या कॉमर्स में या चार्टर्ड अकाउंटेंट में, अकाउंट में या आई सी डब्ल्यू ए में, ठीक है जी। और सबसे बड़ी बात, 2 ईयर पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी इस जॉब के रिलेटेड आपका होना अनिवार्य है, ज़रूरी है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हो। ये मत कीजिएगा भी हमारे के कैपेबल नहीं है, आपके एक शहर से हो सकता है किसी को कैपेबिलिटी मिल जाए इसके लिए, ठीक है जी। हो सकता है ऑल इंडिया में कोई ना कोई कैंडिडेट जरूर निकलेंगे, गवर्नमेंट ने पोस्ट खोली है तो, ठीक है। और एज की बात कर लेते हैं तो 40 साल एज मैक्सिमम होनी चाहिए, 40 से कम ही एज होनी चाहिए, वो कैंडिडेट एलिजिबल है। और period of engagement shall 1 year with 8 leave, 8 ही छुट्टियां मिलेंगी आपको पूरे के पूरे साल में, ये जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। और इसमें 40,000 पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है, वो भी कब? जब आपकी सेटिस्फैक्शन फैक्ट्री सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस होगी, यानी कि गुड परफॉर्मेंस होगी तो। और टोटल पोस्टें 20 पोस्टें हैं जी, ठीक है। Young professional may be attached with the various branches, finance, planning departments, other project studies as the recruitment, यानी कि आपका फाइनेंस एंड प्लानिंग डिपार्टमेंट में या प्रोजेक्ट्स में या आ, आपका स्टडीज़ में, इसमें आपकी जॉब रहने वाली है। मेन बात कर लेते हैं अप्लाई करने की। अब अप्लाई की तरफ चलते हैं। ये देख सकते हो आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा। मैं न्यू टैब में खोल रहा हूँ, यहाँ पर भी आपको वही नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है जी। ये देख सकते हो 20 यंगर मांगे हुए हैं, यंग यंग प्रोफेशनल्स मांगे हुए हैं, जो कि E S A Haryana government की तरफ से आपको अप्लाई किया जाएगा। आपको लास्ट फर, 15 फरवरी इसकी डेट दे दी गई है। बाकी हिंदी में भी देखना चाहते हो, यही हिंदी में आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, और मेन बात करते हैं गाइडेंस ऑफ रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट की गाइडेंस जो कि मैंने आपको पहले दिखा दी है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं अप्लाई करने की। अगर आपने पहले से कभी अप्लाई किया है तो या फिर आप अप्लाई कर चुके हो, आपको अपना पूरा परफॉर्मा देखना है, फॉर्म देखना है, तो लॉगिन पर क्लिक करके देख सकते हो। ओके, ठीक है जी। ये जरूर यहाँ पर मेल आईडी और यहाँ पर अपना पासवर्ड फिलअप करके आप अपनी पूरी डिटेल फॉर्म की देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं अप्लाई न्यू रजिस्ट्रेशन जिन कैंडिडेट्स ने करना है, अप्लाई न्यू पर क्लिक करना है। सिंपली यहाँ पर अपना नेम, अपना फादर नेम, मदर नेम, अपनी डेट ऑफ बर्थ, मेल हो फीमेल हो, मैरिड हो अनमैरिड ये ज़रूर मेंशन करना है, क्योंकि इन्होंने इस ऐसा कोई फंडा नहीं मांगा भी अनमैरिड ही चाहिए। जैसे आर्मी वाले कई कह देते हैं भी हमें अनमैरिड ही बॉयज़ चाहिए या गर्ल्स चाहिए, ठीक है, वो उनका अलग पैटर्न होता है, ये जरूर ध्यान दीजिए। अगर आपका कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो सेम फिलअप कर दीजिए। स्टेट आपकी जो सी स्टेट है और जो सी सिटी है और मोबाइल नंबर आपका, ठीक है, वो फिलअप कर दीजिए। जैसे मैं डेमो के तौर पर आपको दिखाई दिया है, इस तरह आपने सेंट, अपना सेंटर फिलअप करना है। और यहाँ पर अपनी लॉगिन आईडी आप क्या क्रिएट करना चाहते हो, मेल आईडी देना चाहते हो तो मेल आईडी दे दीजिए, अपना यूज़र नेम देना चाहते हो तो नेम दे दीजिए। पासवर्ड, मेन बात आती है पासवर्ड की, क्योंकि कई कैंडिडेट कह देते हैं सर हमें पासवर्ड नहीं पता, ठीक है, हम पासवर्ड कैसे फिलअप करें भी हमारा पासवर्ड ट्रेस ना हो, उसके रिगार्डिंग मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। जैसे आपको देखने को स्क्रीन पर ही मिलेगा, इस तरह आपने पासवर्ड फिलअप कर देना है। कोई भी आप न्यूमेरिकल कीज दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। यानी कि पहला कैपिटल अक्षर हो, ठीक है, और उसके बाद दो स्मॉल भी दे सकते हो, तीन दे सकते हो, एट the rate यानी कि स्पेशल करेक्टर लगाकर एक न्यूमेरिकल कीज जरूर लगाइएगा, तो ताकि आपका ये कोई हैक भी ना कर सके, कोई आपका विदाउट परमिशन खोल भी ना सके, ठीक है। और सबमिट पर सबमिट और प्रोसीड टू स्टेप नेक्स्ट पर अप्लाई कर दीजिए। और नेक्स्ट स्टेप में आपसे मेल आईडी मांगेगा, आप सॉरी आपके डॉक्यूमेंट्स मांगेगा, आपके सिग्नेचर मांगेगा, वो अपने डॉक्यूमेंट्स सारे के सारे प्रिपेयर रखिएगा। एक्सपीरियंस की भी आप किसे मांगेगा, डिमांड करेगा, वो भी एक्सपीरियंस भी आपको soft copy as on upload करनी पड़ेगी। ये देख सकते हो सारी की सारी फीस भी आपकी ऑनलाइन क्रेडिट या डेबिट कार्ड से नेट बैंकिंग के थ्रू ही आपकी कट डिडक्ट होगी, ठीक है। फिर जाते जाते अप्लाई बता देते हैं जी, 20 जनवरी से अप्लाई होने शुरू हो चुके हैं, यानी कि कल से शुरू हो चुके हैं, और 15 फरवरी इसकी लास्ट डेट है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो कृपया करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए, ताकि आपको इसी तरह की और भी बिग अपडेट्स मिलती रहे हर एक जॉब की, हर एक स्टेट की, ऑल इंडिया लेवल की। और अगर हमारे चैनल पर पहले से जुड़े हुए तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि शेयर करने से हो सकता है ये जॉब आपके लायक ना हो, आपके शेयर करने से किसी के लायक ये पोस्ट बन जाए, कोई अप्लाई कर सके, ठीक है जी। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, हमारा सहयोग कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो, ऐसे हम कामना करते हैं। Thank you very much.